कि हाया हkyo हाय हाँ सों हमने इलेक्ट्रिक फ्लक्स के बारे में पढ़ें नाव रिंट गीप अब्न इल्ध्रिक 50 मार्व परते हैं है एलेक्ट्रिक लेक्ट्रिक फिल्ड पर दें है उसके बाद इलेक्ट्रिक फिल्ड्य परते er अभ एलेक्ट्रिक फ्लक्स एबाहन वहींक हैं ईलेक्ट्रिक फ्लक्स बताओ उसे पहले मैं एक तरते ऐवर या cudलोटाू एलेक्टिक स्मय इसा करहा असंद ऊंक के एवान का मिपला 힘क है दुछ करें दुछ मिरम इर geral ऑब शह्री Above सम्युक्षर के विद we which the human यह सपोस्पोस ब्रिशलेट जी अब मोल रहा हूं यह प्रेसलेट में से कितना फ्लो पास हुआ उसके अंदर से रहा हूं कि इतने वाटर मोलिकुल्स ऑ वक्त फ्लो फ्लो पास हुआ दूसरा एक्जमपल वही सेम पानी आ रहा है अब मैं यह रिंग ले रहा हम कि बूल रहा हूं कि रींग के अंदर से कितना pads क्या लग रहा है किस में से ज्ढ़ा पास हुआ होगा प्रेस मेंishment बसमें इहां पर षेष्ट मेंसे ब्रश प्रेस्लेश में से पर पास हो रहीा। इलेक्रिक्ट्रिक्वक्स हमें यही चीज बताजी है क्या कि नंबर ओफ विट वेलोसिटी वी थुरू अ स्मॉल फ्लैट सर्फेस दी इस इन दी डायरेक्शन नॉर्मल डूबू सर्फेस क्या कंसिडर वही एक फ्लो ओफ लिक्वीड आ रहा है ओके फ्लो ओफ लिक्वीड आ रहा है और यहां पर मैंने सपोज यह एरिया रखा हुआ है तो मैं कि यह ब्रैसलेट में से कितनी कॉंटीटी ओफ वटर फ्लो हुआ तो किसके उपर डिपैंड करेंगा क्या करता है क्या एक तो यह एरिया मैंने कितना लिया हुआ है अगर ज्यादा एरिया तो ज्यादा quantity of water कम एरिया तो कम quantity of water दूसरा भी चीज एक प्रॉपर्टी है जिसके उपर डिपेंड करता है that is velocity क्या वैलोसिट क्या अगर मैं तो पर्टिकुलर टाइन के लिए पर्टिकुलर रहा हुआ क्वांटिटी ऑफ वाटर मतलग क्या एक साल के लिए फ्लो करता रहे तो तो बहुत ज्यादा होगा और एक मिनिट के लिए फ्लो करें तो कम पानी होगा मैं बोलू कि यह प्रेसलेज में से पानी बहर रहा है तो उसका वाल्यूम कितना होगा तुम कि वाल्यूम सबब्सक्राइब दे Button कम लेटर व्यां पील्ड़ अच्छल में 5 मिनिट को छॉए तो बॉह ज्यादा लीटर हो जाएगा ठीक सहे जाही रहा है समझ में आ रहा है तो time be dependent time मतलब के वही आ गया क्या meter per second मतलब velocity आ गया कि उसकी velocity कितनी है यह जो flow हो रहा है उसकी velocity कितनी है velocity मतलब per unit time ही हो गया है meter per second तो दो चीजों के उपर depend करता है एक तो velocity और दूसरा उसका area मतलब velocity में time तो आई गया है और दूसरा उसका area तो मतलब अगर area ज्यादा होगा bracelet ring area ज्यादा होगा bracelet के area ज्यादा तो ज्यादा quantity of water flow हुआ again speed भी क्या speed कि by speed ज्यादा होगी तो ज्यादा quantity of water pass हुआ flow हुआ और अगर speed कम हुए मान लो के मेरा area fixed है यह से bracelet ही है यह ओके लेकिन एक condition में मेरा जो water flow रहा है वो रहा है two meter per second की speed से कितना two meter per second तो 2 meter per second की speed से इसमें से पानी चला गया और दूसरे case में मेरा सब्स 20 meter per second की speed से पास हुआ मतलब कितना फास्ट पास्ट हो यह जो लेंद्ध कवर की एक सेकंड में यहां से एक water molecule है water molecule यहां से 20 meter दूर चला जा रहा है एक सेकंड में और पहले वाले केसमें यहां से एक सेकंड में सिर्फ 2 meter दूर जा रहा है तो ज्यादब amount of water pass होगा कब जब velocity ज्यादा होगी यह sentence अच्छा the rate of flow of liquid is given by the volume crossing the area per unit time vds and represents the flux of a liquid across the plane okay तो vds मतलब क्या वही दो चीज़ कान सी velocity और ds मतलब area उसके उपर dependent है क्या amount of water okay amount of water मतलब यह लिखा होगा है ना the rate of flow of liquid तो rate of flow of liquid मतलब क्या amount of water rate मतलब per unit time okay तो वो volume से बताया गया है तो volume area into velocity वो भी volume ही दे देगा area meter square velocity meter per second तो total क्या होगा meter cube per second समझ में आ रहा है ds meter square v meter per second तो उपर क्या होगा meter cube और नीचे गया होगा second meter cube मतलब volume per second इसले तो बुला rate of flow rate मतलब per unit time per second आया ना understood okay so if the normal to the surface is not parallel to the direction of flow of liquid to v but makes an angle theta with it the projected area in a plane perpendicular to v is delta ds cos theta क्या मोल रहा है फिर से बताता है ऐसा समझो कुछ लिए यह आना पड़ेगा मुझा यह निकलेगा तो लेकिन मान लो कि यह बोलो है मतलब यहां से जाएगा तो यहां से निकलेगा तो अब मैंने ऐसा रखा हुआ है तो यह क्या है पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर क्यों क्यों क्योंकि मेरी फ्लो ओफ फ्लोइंग लिक्विड डायरेक्शन क्या है यह तो मैंने रखा कौन सी डायरेक्शन में यह डायरेक्शन मतलब पर्पेंडिकुलर है कि 90 DGğu बना रहा रहा एंड है यह और यह surface देखो और यह और यह 90 cause तु क्या है परपेंडिकुलr bringing flow of liquid के कौन सह यह surface परपेंडिकुलr यह परपेंडिकुलr है तब ही maximum amount of water pass हो सकता है जब यह और क्या होगा परपेंडिकलर हो कता हुआ अब मान लो कि यह मेरा सर्फेस द्यान से देखना है यह सर्फेस जो है यह पानी तो यह से यह आ रहा है इसकी जगह मैं फूरा ऐसे टिल्ड करूँ और अब मैं पूछू कि अमाउंट ओफ वाटर वो कम हो जाए क्यों पहले तो यहां से पूरा आ लेकिन इस साइड का जो आ रहा था तो यहाँ तक का अंदर से चला गया लेकिन ये साइड जो रहा था वो दो बाहर से चला गया समझ में आया वो उसके अंदर से पास नहीं यह जो हम budget статьa विटा हो सब तो करेंगे लेकिन पहले समझो साही समझ में अगर यह perpendicular है तो maximum लेकिन to trembling क्लेख Sergio pray गिलर नहीं है एक एंगल यह एंगल है यह थीता ऑच्राइश Simmons सम शूकार-呢 helemaal अब कितना होगा देखो प्रोजेक्ट एरिया इन प्लें पर्पेंडिकुलर तुबी इस देल्टा डी एस कॉस ठीटा या क्यों कि डी एस तो हमारा क्या है इस तो हमारा एरिया वो एरिया पर्पेंडिकुलर था मतलब 90 डिग्री था ओके तो लेकिन अब 90 डिग्री नहीं है तो अब कितना है अब चेंज हुआ है तो चेंज बहुत ज़यादा प्हसका रहांगा कि दुपार के टाइम पर ही बोटेज बहुत ज़्यादा प्च्छूट प्चूट विर्में वागे है मर्ण हने और कर रहा है तो थे झाल रहा है यह यह चश्ः फिकर ग्रोण ही यह हुँ देखो पहले क्या था जा इसा था पर्पेंडिकोर सीधा-सीधा जा रहा है लेकिन अब बतब यह पर्पेंडिकिन यह tokyा चुूडः जा रहा है तो मतलब की अगर कहने का मीनिक ऐसा है कि पहले पहले ऐसे चला जा रहा था ऑके यह कितना था नाई डिए लेकिन आब मैंने ऐसे रखा हुआ है और अब यहाएशे चाहरा है तो आप तो वहॉरी मोलिया के साथ क्या ही टीटा इंगल बना रहा है prestige chef बना रहा है एंगल तो उसके दो काम्पोनेंट याद करो हम बैक्टर में पॉढ़े ज़्ही जू को फिपाला कॉनसा होगा कॉवस्टधी तो यह हमारा हो जाएगा कॉस्ट थित karma पर युँ यहां न हुण गई गई है कि verticallyly जो हमारा projected area in the plane perpendicular to V मतलब जो हमारा velocity जिस direction में है उसके perpendicular अगर हम ले तो क्या हो जाएगा बी एस तो हमारा area है ही लेकिन साथ साथ में क्या delta cos theta क्यों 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 डायरेक्शन का angle देना पड़ेगा तो वो cos theta consider करना परेगा therefore the flux going out of the surface ds यह तो अंदर आया अब बाहर जाएगा तो भी out of the surface ds is V n cap ds तो V into n cap ds अब V into n cap ds मतलब क्या कि यह V तो है ही और n cap मतलब direction तो वो direction particularly कौन सी हो जाएगी यही बाली delta cos theta 1 okay so for the case of the electric field we define an analogous quantity and call it electric flux तो यह तो हम सब किसकी बार की flowing liquid की बार की लेकिन electric electric field के लिए भी same concept की लागो पड़ेगा तो इसलिए बुढ रहे है electric field के लिए भी we define analogous मतलब similar quantity okay and call it as electric flux okay तो कौन सी quantity कि particularly कितना मतलब तुमारा एंगल पर डिपेंड है ना अगर 90 degree हुआ तो ज्यादा number of water pass करेगा लेकिन 90 degree नहीं है तो कम number of water कम quantity of water pass करेगा वैसे electric field lines की बात करें तो अगर electric field lines ऐसे जाए और ऐसे है तो ज्यादा electric field lines pass होगी लेकिन अगर मेरा area ऐसे है तो तो कम electric field lines pass होगी और कम electric field lines मतलब electric strength भी कम होगी understood okay तो वो number है electric flux is just a number किस चीज़ का number electric field lines का number understood okay so we should however note that there is no flow of physically observable quantity unlike the case of liquid flow यहां पर कोई quantity flow नहीं हो रही है लेकिन यह सब समझने के लिए पूरा electric flux समझने के लिए हमने यह concept पड़ा done okay in the picture electric field lines described above we saw that the number of field lines crossing a unique area placed normal to the field at a point is a measure of the strength of this means that if we place a small planar element of area delta s normal to e at a point the number of field lines crossing it's it is proportional to the e into delta s obviously flux कितना होगा हमारा कि e into delta s क्योंकि normal to e at a point मतलब particularly electric field यहां पर दिखाई गए है okay normal मतलब क्या पर प्रपेंडी के बड़ा हमारा area कितना है delta s तो कितना पास होगा तो electric field जैसे के वहां पर हमने क्या किया कितना liquid flow plus होगा तो हमने क्या किया था velocity into delta s मतलब area तो हमने मिटर पर सकेंड into meter square to meter cube per second बिल गया तो वैसे ही यहां पर क्या बोलेंगे हम electric field into delta s समझ मैं वहां वो liquid water case ही हमें correlate करते जाना है velocity into delta s वैसे ही यहां पर e into delta s now suppose we tilt the area element by angle theta देखो अभी area को हम देखो चेंज कर रहा है अब यहां पर particularly area is a scalar quantity area क्या है scalar quantity कभी भी हम बोले कि भाई इसका area five meter square है तो हम कभी बोलते हैं जाकि कौन सी direction वह scalar है लेकिन particularly for this concept area is a vector quantity क्यों क्योंकि यह तुम्हारा area है वो तुमने 90 degree लिया तो कुछ और value आ रही है और तुमने 90 degree नहीं लिया तो कुछ और value आ रही है मतलब तुमारे direction matter करती है तो only for particular this concept area is a vector quantity okay तो अगर पूछे के electric flux के regard में मतलब तुम्हें दो वर्ड मिल जाए electric flux area and vector quantity यह दो तीम वर्ड मिल जाए और पूछे vector quantity और तो क्या गोलना है vector quantity electric flux हो तब okay otherwise नहीं so theta clearly the number of field lines crossing the area element will be smaller कम ही हो अब क्या होगा हमने डिसकस किया ना अव दी projection of the area element normal to e is delta s cos theta मतलब अब क्या होगा delta s cos theta क्यों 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 तो theta s area area कैसे था यह ऐसे आ रहा है तो एरिया हमारा ऐसे था ऐसे यह हमारी direction area की perpendicular था यह flow है तो यह हमारा area था perpendicular लेकिन अभी मामारा area tilt हो गया है तो यह tilt जो हुआ उसको हमें दो component उपर से देखो टॉप में देखो के तो पता से लेगा उसको हमें दो component में डालना है एक तो नीचे वाला component और एक यह side वाला component नीचे मतलब इस side वाला और इस side वाला और तो इस side वाला होगा यह अगर मैंने ठीटा रखा तो this direction is cos theta this direction is sin theta अगर मैंने यह angle theta रखा पर तो यह cos theta और यह sin theta done simple okay तो वही चीज़ यहां पर बता रहे है कि delta s cos theta does the number of field lines crossing the delta s is proportional to the अब हम सिर्फ e into delta s नहीं लेंगे into delta s लेते कब जब perpendicular था तो लेकिन अभी तो हमें component लेना है यह वाला component कक्या है यह थीड़ा है तो यह वाला component क्या हो जारे हो क्या है visualize कर पारे हो ना हो हाँ तो यह क्या हो जाएगा delta s cos theta और और इसे a cos theta लेको समझ में ना आया मैं ऐसे यसे करूँ तो मेरे दिमाग में तो फिट है तो मैं ऐसे कर रहा हूं तो तुम पूछना के सर्फ समझ में नहीं है तो यह हो गया डिल्टा इंट डिल्टा इस इस तो तो उसमें से कुछ में ही एडिया हूं में रिया हूं तो मतलब ऐसे समझो कि मैं यहीजा है यही सही है ब्रेसलेट है मैंने यह ऐसे रखा हुआ तो बहुत ज्यादा वॉल्यूम पास होगा थोड़ा तिल्ट किया तो कम वॉल्यूम पास होगा लेकिन इसे 90भी कर दिया तो कुछ पास ही नहीं होगा क्यों भाई इधर से पास करो तो ह यहां से कैसे पास होगा? Done? तो भू बोल रहे है के 90 degree रखा तो भाई पैरलल हो जाएगा दिल्टा-S और flow, electric field lines और से liquid flow वो क्या हो जाएगा? एक दूसरे के पैरलल हो जाएगा पैरलल हो जाएगा कॉस 90 हो जाएगा 0 Okay, so we'll not cross it at all The orientation of area element and not merely its magnitude the amount of water flowing through a ring will naturally depend on how you hold the ring if you hold it normal to the flow maximum water will flow through there through it then if you hold it with some other orientation this shows that area element should be treated as a right यह सब को जामने रिसकस के वही Okay it has a magnitude also direction how to specify the direction and all how to associate a vector area curve surface we imagine dividing the surface into a large number of very small area अच्छा तो अभी तो हमने बोला के भाई 90 degree ले ले लेंगे Okay तो अगर ऐसा है और यह flow है तो यह तो 90 degree ले ले लिया लेकिन एरिया ऐसा है तो उसका component लेंगे यह component 90 degree है अब यह component ले ले लिया आमने cost theta वाला Okay हब सब जगे समझ में आ गया अच्छा अब कोई ऐसा surface नहीं है ऐसा cloud surface है इसे cloud surface है तो क्या करेंगे तो बोल रहा है कि cloud surface हो तो सारे cloud surface को थोड़े-थोड़े cloud surface में तोड़ देंगे मतलब कि अगर ऐसा है अगर ऐसा था तो तो 90 degree था फिर हमने थोड़ा ऐसा किया तो फिर इसको हमने क्या किया दो पार्ट में डिवाइड किया यह component ले लिया यह निचे वाला component ले लिया कॉंसा डेल्टा एस साइड दन ओके लेकिन अगर ऐसा हुआ तो तो ऐसा हुआ क्या करेंगे हम छोटे-छोटे component लेंगे यह component लिया अब यहाँ पर तुम perpendicular चेक करो यह उसरा component लिया तो यहाँ पर पर प्रपेंडिकुलर चेक करो ना हो तो फिर जो component आएगा जैसे यह परपेंडिकुलर नहीं ज्यादा component आये थे वैसे ही तो मतलब सारे एरिया हमें consider करना है मतलब कि अगर count surface है तो उसको छोटे-छोटे parts में डिवाइड कर दो तब जाके हम उसको समझेंगे just like की just like की Earth हमारा ऐसे गोल है गोल है और घूम भी रहा है तो हम कभी गिरते तो रहे नहीं तो वह तो gravity भी है लेकिन कभी भी तुम्हें ऐसे चलोगे चलते जाओ चलते जाओ कभी ऐसा लगा है कि अर्थ ऐसे गोल है नहीं लगेगा क्यूंकि कि हमारा area with respect to Dasure का area or say volume हमार छोटा इतना चोटा है कि कला भी ऐसे कर्वेचर हो लेकिन हम यहां पे खड़ा रहें हम यहां पे खड़े रहेंगे न तो यह सर्फेस तो प्लेन ही होई वाला ही कर्वेचर है लेकिन हमारा इतना चोटा है इतना चोटा है कि हमें तो प्लेन ही लगेगा खड़े हैं वो क्या पूरा पूरा ऐसे लंबे तक देखते रहा है एक किलो मिटर तक तो भी हम ऐसा लगेगा कि सीधा ही है क्यों क्यूंकि इसकी कंपेर में पूरा अर्थ का वाल्यूम और अरिया बहुत-बहुत ज्यादा है अगर कर वे चरुआ तो हम चोटे चोटे पीसिस में तोड़ देंगे मतलब यह ऐसे है तो उसको तोड़ देंगे यह बहुत सारे जब तक हमें ऐसा स्ट्रेट पॉइंट ना मिले तब तक उसे हम तोड़ते जाएंगे और फिर सब का सम कर देंगे फिर क्या करेंगे इसके लि इसके लिए भी मिलेगा, flux is equals to E delta S cos theta इसके लिए भी मिलेगा, सब के लिए मिलेगा, सब के लिए मिलेगा, सब का सम करेंगे तब जाके हमें final electric flux मिलेगा, done? okay so notice one ambiguity here the direction of an area element is along its normal but normal can point in two directions which direction we choose as direction the vector associated with the area element this problem is resolved by some convention appropriate to given context for the case of closed surface this convention is very simple the vector associated with the every element area of a closed surface is taken to be direction outward normal क्या बूल रहे है यहां पर तो रूख अपड़ लेता हूँ this is the convention used in figure क्या बूल रहे है कि perpendicular होता है वो तो समझ गए है कि area हमेशा perpendicular होना चाहिए लेकिन perpendicular भी तो 2 है यह भी perpendicular है यह भी perpendicular है पीछे वाला भी तो perpendicular ही है कोई हम surface लेने कि यह ले लिए ऐसा अगर हम surface ले तो भाल यह जो particular हमारा उब्जेक्ट है उसकी surface पर यह ही perpendicular us उसकी surface पर यह भी perpendicular यह ही और सबकुछ perpendicular है तो कौंसा ले? अभी कौंसा ले उसके लिए कोई रूल नहीं है लेकिन convention, conventionally मतलब क्या, चो हम पहले से लेते आ रहे हैं, वो क्या है, outward लेते हैं, कौन सा, outward, मतलब बहार निकलता हुआ, not अंदर आता हुआ, तो यह surface से अगर यह ऐसे बहार निकल रहा है, तो सही है, अगर यह surface के अंदर जा रहा है, तो यह सही, done, बस सिर्फ वही चीज़ बता हुए है, इकने सब में, अब, does the area element, point, close surface, delta s, हो ही सब बताया गया है, अब, क्या बोल रहा है, देखो, कि हमें, electric flux को denote कैसे करना है, phi से, किसे, phi से, नदब 0 और उपर एक लाइन मार, ओके, phi, अब e into delta s, तो e into delta s, cos theta, which as seen before, is proportional to the, proportional to the number of field lines, cutting the area limit, angle theta here, e and delta s, for a close surface with the convention stated already, theta angle between e and outward normal, yes, notice we could, ये सब एक्सटा ही, ऐसे ही गिए, okay, projection of e, e, delta s, component, e, along normal, that's it, वही सब कुछ है, unit of electric flux क्या होगा, तो unit of electric flux, delta phi क्या होगा, हमारे e का formula, into delta s cos theta, cos theta cos theta, cos theta cos theta, cos theta, cos theta cos theta, और E का unit क्या है? Newton per coulum. तो flux का क्या होगा? Newton per coulum into meters को है. So, Newton per coulum into meters है. Basic definition of electric flux given by can be used in principle to calculate the total flux through any given surface. मतलब क्या? Total flux अगर गिनना हो तो जैसे मैंने बताया कि अगर curvature है तो क्या करेंगे? उसके small part पर गिन लेंगे flux और सबको क्या करेंगे? sum up कर देंगे. तो हमें total दें जाएगा. All we have to do is divide the surface into small area elements calculate the flux at each element and add them up. यही चीज़ कर ला है. Sum up कर देंगे. Thus the total flux कैसे find करेंगे? कि 5 is equal to और से almost equal to summation of E into delta S. अब यहाँ आप है cost theta नहीं लिखा. Assuming that delta S is perpendicular. area perpendicular ही assume किया है. नहीं तो cost it आजाता कोई angle तो होगा. The approximation sign is put because the electric field is taken to be constant over the small area element. कि अगर छोटा area होगा, हम छोटा area लेंगे, तभी electric flux को हम क्या consider करेंगे? constant consider करेंगे. तो वही चीज़ बताए गई है. electric field भी हम constant कब consider करेंगे, जब छोटा area की बात हो. यह बता हो, बता रहा होगे फिर से. This is mathematically exit only when you take delta S is tens to zero. मतलब delta A कितना लेना है? almost zero जितना छोटा area लेना है. सोचो. इसलिए मैं बोल रहा था ना, कितने तुक्रे करोगे, उतना अच्छा है. Tens to zero मतलब zero ही है, लेकिन zero नहीं है. और Tens to zero, limit वाला concept. Okay. Tens to zero मतलब say 0.0000001. इतना छोटा है. लेकिन zero नहीं है. Okay. And sum up is written as an integral. फिर क्या हम last में क्या करेंगे? Summation कर दो, या तो फिर integration कर दो. Integration का meaning भी होता है, सबका sum कर दो. अब ये चीज़ बोल रहा है वो क्या कि A delta S क्या लिए हुआ है? बहुत बहुत ज्यादा छोटा एरिया है. क्योंकि यह हमारा n-cap है. n-cap मतलब क्या? अगें direction, perpendicular direction of the area. Okay. यहाँ जे perpendicular रोखिया? तो वो हमारा area का direction है. क्योंकि area का direction यहाँ आएगा. बहुत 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 ज्यादा चोटा एरिया हुआ है. तो सब जगे electric field हम क्या ले सकते है? same ले सकते है. और दर्वाइस तो यहाँ कोई charge रखा? यहाँ electric field ज्यादा? यहाँ पर कम है. ऐसा हो जाएगा. लेकिन charge बहुत बहुत ज्यादा area बहुत बहुत ज्यादा छोटा रखा. एकदम छोटा area. Okay. तो उसके respect में हम बोलेंगे कि electric field क्या है? same है. considering distance same होना चीए. फिर एक यहाँ है और यहाँ है तो obviously electric field same नहीं होगी. क्योंकि आर भी change होगा है. understood. Okay. तो कहने का meaning क्या है? लेल्टा एस tends to zero है. मतलब बहुत बहुत ज्यादा छोटा है है. So electric flux समझ में आ गया है? क्या show करता है electric flux? Again, वो ही पानी वाला ही concept याद रखो. Okay. तो कितना amount of water, rate of water flow दिखाता है? वैसे ही यहाँ पर electric field lines कितनी है? वो show करता है electric flux. क्यों? E मतलब क्या? E मतलब क्या? electric field और delta S cos theta मतलब क्या है हमारे area. तो particular area में E कितना है? भाई E तो same ही रहता है. लेकिन E same ही रहता है. लेकिन हमने छोटा area consider किया है ना? तो छोटा area consider किया है. तो वो अगर 90 degree पे होगा तो same ही है. curved surface होगी तो उससे हमें तोड़ ना पड़ेगा और फिर last में अलब करना पड़ेगा. तो इलेक्रिक flux में से majorly एक-एक मार्क के शाहिद question पूचे जाए उसका unit क्या होता है? उसका formula क्या होता है? डेल्टा S हम कितना छोटा लेते हैं? और E constant लेते हैं, कब जब डेल्टा S tends to zero हो तब अगर डेल्टा S tends to zero ना हो तो E हम constant लेंगे नहीं. तो वहीं चीज़ है, understood? तो यह पूरा हमारा concept था, electric flux का. Simply अगर मैंने जैसे starting में ही बताया था, वो short में क्या बता दे रहा है? number of electric field lines बता दे रहा है. समझने के point of answer, कि number of electric flux ज्यादा, मतलब number of electric field lines ज्यादा. Okay, electric flux कम, मतलब number of electric field lines कम. अभी field lines कम है, तो strength automatically कम हो गई. तो मतलब तुमारा E into delta is automatically कम हो गया. अगर field lines ज्यादा है, तुमारा E into delta is automatically field lines ज्यादा है, तो area भी ज्यादा हो गया. इलेक्रिक फ्लक्स ज्यादा है मतलब क्या बहुत ज्यादा नंबर ओफ एलेक्रिक फील्ड लाइन्स है अंडर्स्टूर्ड पक्का ओके ठीक है तो यह तना विक्ते है